आखिर औरत का वह कौन सा अंग हर रात बेशर्म होकर दबाने और चुमने से अचानक अपार धन की प्राप्ति होने लगती है, लोग औरत का कौन सा अंग दबा और चुम कर अमीर बन जाते हैं, जो भी मनुश्य औरत का यह अंग दबाता या चुमता है, उसके घर में सदा मा लक्ष्मी का वास रहता है और मा लक्ष्मी की कृपा सदैव बनी रहती है तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको एक सच्ची कहानी के माध्यम से बताएंगे कि औरत का वह कौन सा अंग है जिसे हर पुरुष को दबाना और चुमना चाहिए अधूरी जानकारी विश्के समान होती है इसलिए वीडियो को बीच में ना छोड़े दोस्तों एक बार की बात है एक गाउ में गोपाल नाम का एक व्यक्ति रहता था वह अपनी पत्नी से बहुत ज्यादा परेशान था क्योंकि उसकी पत्नी बात-बात पर हमेशा उसे ताना मारा करती थी तुम्हारे पास है ही क्या घर में खाने तक को कुछ नहीं है दोस्तों उसके घर में बिलकुल कंगाली चा गई थी एक भी रुप्या नहीं था और उसके घर में खाने के लिए अनका एक दाना तक नहीं था दोस्तों एक तो घर में खाना नहीं उपर से पत्नी का ताना वह बहुत परेशान हो गया था उसे समच नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूँ, एक दिन की बात है जब वह अपने घर से एक सुनसान रास्ते पर निकल गया, वह बहुत ही सुनसान रास्ते पर चल ही रहा था, कि उसे एक साधु तपस्या करते हुए दिखाई दिये वह उनके पास जाकर बैठ गया. जब साधु ने अपना तप खत्म किया, तो गोपाल उनके सामने जोर जोर से रोने लगा, साधु ने गोपाल से कहा, पुत्र तुम्हें क्या दिक्कत है, तुम क्यों रो रहे हो, आखिर तुम्हें क्या परेशानी है, तब गोपाल ने साधु महाराज से कहा, ये महाराज मेर एक पत्नी है जो कि मुझे रोजाना ताना मारती है। मैं गरीब हूँ तो मैं क्या करूँ। कितना भी कुछ कर लूँ लेकिन धन कमा ही नहीं पाता हूँ। मेरा एक छोटा सा धन्धा था। वह भी पत्नी के कलेश की वजह से चौपट हो गया। वह दिन रात मुझसे जगड करती है अब तो मैं दाने-दाने के लिए परिशान हो गया हूँ। हमारे घर में खाने के लिए कुछ भी नहीं है। इसके अलावा पहनने के लिए वस्त्र भी नहीं है। लेकिन मैं अपनी पत्नी को समझाता हूँ कि वह मुझे ताने ना मारे, मुझसे जगडा ना करें। लेकिन वह बिल्कुल भी नहीं मानती, साधु जी इसी वजह से मैं बहुत ज्यादा परेशान हूँ, इसी वजह से मैं घर छोड़ कर यहां आया हूँ, तब साधु जी कहते हैं, रो मत बेटा, मैं तुम्हें एक काम बताने जा रहा हूँ जो तुम्हारी किस्मत चमका देगा तुम्हें अपनी औरत का सिर्फ यह अंग बेशर्म होकर दबाना और चूम लेना है, अचानक तुम्हारे घर में धन की प्राप्ती होने लग जाएगी, तुम देखते ही देखते अमीर बन जाओगे साधु जी कहते हैं, जो भी पुरुष औरतों का यह अंग दबाता या चूमता है, उसके घर में कभी भी धन की कमी नहीं रहती है, और ना ही उसके घर में लड़ाई होती है, वह जो भी व्यापार करता है, उसमें हमेशा तरक्की होती है साधु जी ने कहा, अब मैं तुमको औरत के उन अंगों के बारे में बताने जा रहा हूँ, इसे ध्यान से सुनना और अपने जीवन में इस पर गौर करना, तब गोपाल साधु जी महाराज की बातें बहुत गौर से सुनता है, और कहता है, कि जितना जल्दी हो सके मुझे यह बता दो लक्षमी का वास रहता था, और उसके खेतों में इतनी ज्यादा पैदावार होती थी, कि वह दिन प्रतिदिन और अमीर होता जा रहा था, उस किसान और उसकी पतनी में इतना प्रेम था, कि आसपास के लोग उन्हें देख कर जल जाया करते थे, धीरे धीरे उसके पूरे ग पहुचती है, तो राजा भी उसके प्रेम की काफी ज्यादा तारीफ करते हैं, वह सभी को बताते हैं कि हमारे नगर में एक किसान और उसकी पत्नी रहते हैं, जिन में कभी भी लड़ाई जगडे नहीं होते हैं। जलाएंगे, राजा की पत्नी पूचती है कि आप ऐसा क्यों कर रही हैं, सबके घर में घी का दिया क्यों जलवा रही हैं। दीपक जलाना चाहता हूं। दोस्तों दीपक हमेशा किसान की पत्नी जलाती थी, लेकिन उसकी बात नहीं मानती थी, वह हमेशा अपनी मन मानी करती थी। उसका जो भी मन करता था वही काम करती थी। लेकिन किसान को इस बात से कोई भी दिक्कत नहीं होती थी, क्योंकि किसान बहुत समझदार था। किसान सोचता था यदी में अपनी पत्नी को रोक्तो करूंगा तो घर में बेवजह ही लड़ाई जगडे होंगे। कई चीजे किसान इस वजह से अंदेखा करता था कि उसके घर में प्रेम बना रहे, राजा अपने महल को छोड़ कर पूरे नगर का नजारा देख रहे थे। उन्होंने देखा कि सारे नगर में किसी के घर में दीपक नहीं जड़ रहा है, लेकिन किसान के घर में दीपक जड़ रहा है, तब राजा अपनी रानी से बोलता है कि देखो किसान और उसकी पत्नी के घर में दीपक जगमगा रहा है, लेकिन पूरे नगर में कहीं भी वह किसान की पत्नी की वजह से है और इसी वजह से उसके घर में इतना ज्यादा प्रेम है। दोस्तों इसी तरह कुछ देर चलता रहा। इस बात पर राजा और रानी दोनों सहमत हो गए और दोनों की परीक्षा लेने के लिए तयार हो जाते हैं। तब राजा अपने महल में जाता है और एक पुरुष सैनिक को बुलाता है और पुरुष सैनिक से बोलता है कि तुम किसान के पास जाओ। और जो जो प्रशन मैं तुम से बोल रहा हूँ वह तुम किसान को बोल देना। वह पुरुष सैनिक बोलता है ठीक है महाराज। वह सैनिक राजा की बात सुनकर किसान के पास जाता है। उस समय किसान की पतनी खेतों में गई थी लेकिन किसान की तबियत कुछ ठीक नहीं थी इस वजह से वह खेतों पर नहीं गया था। इस समय वह सैनिक किसान के घर पहुँच जाता है और किसान से कहता है मैं राजगरबार से आया हूँ राजा साहब ने मुझे भेजा है दोस्तों किसान कहता है बताए मैं आपकी क्या सेवा कर सकता हूँ आप बैठ जाए मैं आपके लिए पानी लेकर आता हूँ तभी वह सैनि बोलता है कि नहीं तुम कुछ भी मतलाओ मैं राजा का सैनिक हूँ बस आपके पास राजा का समाचार लेकर आया हूँ तब किसान कहता है खीक है आप मुझे बताओ राजा साहब ने मेरे लिए क्या समाचार भेजा है सैनिक कहता है किसान राजा साहब ने यह बोला है कि यदि तुम अपनी पत्नी को छोड़ देते हो तो राजा जी आपको बहुत सारे हीरे जवाहरात और साथ में तुम्हारी जमीन से दो गुना ज्यादा जमीन राजा जी आपको उपहार में देंगे इसके अलावा राज्यमहल का आधा हिस्सा भी आपको दिया जाएगा लेकिन जो किसान ने जवाब दिया वह सुनने लायक है किसान ने कहा राजा जी अपना पूरा राज्यमहल मुझे क्यों ना दे दे लेकिन मैं अपनी पत्नी को नहीं छोड़ूंगा जाओ और अपने र रानी ने कहा आपने किसान की तो परीक्षा ले ली लेकिन किसान की पत्नी की परीक्षा नहीं ली है इस तरह से हम कैसे पता कर सकते हैं कि कौन समझदार है इसके बाद रानी ने कहा कि अब मैं भी किसान की पत्नी की परीक्षा लेना चाहती हूं जब दोनों की परीक्षा हो जब किसान वहां पर ना हो, सैनिक ने पूछा कि रानी क्या बात बतानी है, वह तो बताओ, तो रानी ने सैनिक को सारी बात बता दी, सैनिक किसान के घर जाता है, और उसके घर में आवाज लगाता है, तो उसके घर से किसान की पत्नी निकल कर आती है, और कहती है, बताओ क्या हुआ क्यों धिंधोरा पीट रहे हो तो सैनिक ने कहा कि मैं राजमहल से आया हूँ मुझे रानी ने भेजा है किसान की पत्नी ने कहा बताओ किस लिए आये हो तब सैनिक ने कहा रानी ने बोला है यदि तुम अपने पती किसान को मार देती हो तो बहुत सारे हीरे जवाहरात और साथ में राज महल का आधा हिसा भी आपको मिलेगा, इसके अलावा जितनी भी आपकी जमीन है वह तो आपकी रहेगी, लेकिन उसकी दोगुना जमीन भी रानी आपको देगी, यह बात सुनकर किसान की पत्नी तयार हो जाती है, कहती है ठीक है यदि मुझे रानी साहिबा तो मुझे मनजूर है, मैं अपने पती को मार दूंगी, तब सैनिक पूछता है कि रानी को कैसे पता चलेगा कि आपने अपने पती को मार दिया है, तभी किसान की पत्नी बोलती है मेरे घर में जो दीपक जल रहा है, जब मैं किसान को मार दूंगी तो उसे बुझा दूंगी, तभी आपको पता चल जाएगा कि मैंने किसान को मार दिया है, अब सैनिक किसान की पत्नी की बात सुनकर राज महल जाता है और रानी को सारी बात बताता है किसान की पत्नी की बात सुनकर रानी बहुत अचम्भित हो जाती है, राजा और रानी को स्त्री जात से नफरत होने लगती है, उसी समय राजा अपने नगर के सभी लोगों को बुलाता है और कहता है कि मैं चाहता हूं कि मेरे और मेरी पत्नी की वजह से किसान की जान ना जाए तुम लोग ऐसा करो उस किसान के घर जाओ और सारी बाते बता दो और उस किसान को बचा लो वरना किसान की पतनी उसे मार देगी इधर सैनिक किसान के घर जाते हैं और सोचते हैं कि किसान की पत्नी किसान को रात में मारेगी और दिया बुझाएगी इससे पहले ही हम किसान के घर में पहुँच जाते हैं और किसान को बचा लेते हैं दोस्तों जैसे ही राजा के सैनिक किसान के घर पहुँचते हैं तो देखते हैं कि किसान तो मरा पड़ा हुआ है तो सैनिक किसान की पत्नी से बोलते हैं कि तुमको तो किसान को रात में मारने के लिए बोला गया था लेकिन आपने अभी किसान को क्यों मार दिया तब उस किसान की पतनी बोलती है कि किसान को तो मुझे मारना ही था रात में तो मुझे सिर्फ दिया ही बुझाना था इसलिए किसान को तो मैंने दिन में ही मार दिया है सभी सैनिक तुरंथी किसान के घर से दोडे दोडे जाते हैं और राजा रानी को सारी बाते बताते हैं, राजा और रानी क्रोज से आग बबूला हो जाते हैं, इसके बाद राजा और रानी किसान की पत्नी को बंदी बना कर लाने के लिए अपने सैनिक से कहते हैं, सैनिक जात तभी किसान की पतनी ने जवाब दिया और बताया कि मुझे तो किसान को पहले ही मारना था, वह तो मैं कोई बहाना ढूंड रही थी, क्योंकि किसान की आदत बहुत खराब थी, वह मेरे साथ बहुत खराब व्यवहार किया करता था, तो राजा ने कहा ऐसा क्या करता था किसान तो किसान की पत्नी ने जवाब दिया कि वह मेरी नाक का उपरी हिस्सा अपनी उंगली से हमेशा दबाया करते थे। इसके अलावा किसान एक काम और मेरे साथ करता था। राजा ने कहा मैं समझ गया कि किसान ऐसा क्यों करता था। उसी समय साधू जी ने गोपाल से पूछा। तुम्हें कुछ समझ में आया औरत का कौन सा अंग दबाने तथा चुमने से लोगों को अचानक धन की प्राप्ती होती है। तो गोपाल ने कहा नहीं साधू जी मुझे अभी समझ में नहीं आया। तभी साधू जी कहते हैं अगर अभी समझ नहीं आया तो मैं ठिर से आपको बताता हूँ। किसान अपनी पत्नी के साथ जो पहला काम करता था वह है उसके नाक के उपरी हिस्से को अपनी उंगली से दबाता था। तो जिस भी मनुष्य के घर मे पैसों की किलत है उसे अपनी उंगली से औरत के नाक के उपरी हिस्से को जरूर दबाना चाहिए। दोस्तों औरत के नाक के उपरी हिस्से को बहुत शुभ माना जाता है। इसी वजह से जो यह काम करता है वह हमेशा धनवान पुरुष बन जाता है। दूसरा काम है जो भी पुरूश औरत के कान का पिछला हिस्सा अपनी जीब से स्पर्श करता है, उसके किस्मत के द्वार खुल जाते हैं, उसे अचानक धन की प्राप्ती होती है, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि औरत के कान के पिछले हिस्से में माता लक्ष्मी का वास होता है, जब आप ऐसा करते है तो माता लक्ष्मी आपसे प्रसन्न हो जाती है और आपको अपार धन देती है और आपने एक बात तो जरूर सुनी होगी औरते माता लक्ष्मी का रूप मानी जाती है यही वजह है इस संसार में जो भी मनुष्य यग्य पवित्र काम करता है उसका घर धन से भर जाता है जो की इस कहानी में किसान भी अपनी पत्नी के साथ करता था लेकिन आप जब भी ऐसा काम करें तब आपको अपनी पतनी को पूरी बात बता देनी चाहिए, अन्यथा आपके जीवन में ऐसा अनर्थ भी हो सकता है दोस्तों मैं उम्मीद करता हूँ आपको इस कहानी से बहुत कुछ सीखने को मिला होगा दोस्तों सच्ची श्रधा से कमेंट में जरूर लिखें हर हर महादेव, राधे राधे, देवों के देव महादेव सदैव आप पर अपनी कृपा बनाये रखें इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमें सब्सक्राइब करना ना भूले